हेलो फ्रेंड्स, मैं सुषमा आपका Sushma ki Rasoi में स्वागत करती हूँ। आज मैं फिर से आपके लिए एक रेसिपी लेके आई हूँ। उम्मीद करती हूँ कि ये रेसिपी भी आपको पहले की रेसिपी की तरह पसंद आए और अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आती है तो नीचे लाइक का बटन दबाना ना भूलें और मेरी रेसिपी को ज़्यादा ज़्यादा शेयर करें सोशल मीडिया पे और अपने फैमिली मेम्बर्स में। इससे पहले कि मैं रेसिपी शुरू करूँ, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबा के आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही में आपको बेल आइकन भी दिखाई देगा, उसको भी दबा लीजिए ताकि मेरी रेसिपी का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
तो आज हम बनाने जा रहे हैं चिज़लिंग चीज़ वाले नमक पारे बनाने जा रहे हैं, जो कि बहुत टेस्टी होता है और मार्केट में लोग इसको जाके ख़रीदते हैं और बनाते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने लिया है एक कप मैदा, आधा कप मोज़रेला चीज़, आप इसकी जगह प्रोसेस चीज़ भी ले सकते हैं। आधा ग्लास लिया है मैंने गुनगुना दूध, एक छोटी चम्मच नमक लिया है, एक छोटी चम्मच अजवाइन, दो चम्मच ऑयल। यहाँ मैंने कैनोला ऑयल यूज़ किया है, आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे आटा लगा के तैयार करेंगे। तो यहाँ मैंने मैदा एक बाउल में डाल दिया है। इसमें मैं डालूँगी अजवाइन, नमक, मोज़रेला चीज़ और इन सब चीज़ों को यहाँ पे इस तरीके से मिला लेंगे और इसमें मैं डाल दूँगी दो चम्मच ऑयल। तो इन सब चीज़ों को हम अच्छे से यहाँ पे मिक्स कर लेंगे पहले और इसका हम एक आटा लगा के तैयार करेंगे जो कि ना ज़्यादा सख्त होगा और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट होगा। बीच का आटा लगा के तैयार करेंगे तो गुनगुने दूध से हम यहाँ पे आटे को गूंद लेंगे, थोड़ा थोड़ा दूध डालते हुए। तो यहाँ पे हमें एक मीडियम सॉफ्ट आटा लगा के तैयार करना है। थोड़ा थोड़ा दूध डालेंगे और इस तरीके से डो बना के तैयार करेंगे। तो यहाँ देखिए डो हमारा तैयार है। तो मैं इसको पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट पे दे देती हूँ, छोड़ देती हूँ पंद्रह मिनट के ढक के। तो पंद्रह मिनट हो चुका है। तो एक बार मैं इसको मसल लेती हूँ, फिर से चिकना कर लेते हैं इसको। आटा ऐसा होना चाहिए कि जब हम इसको बेलें तो आराम से बेल जाए, इतना हमें चाहिए। मीडियम सॉफ्ट डो लगा के ऐसे ही तैयार करना है। तो यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से मसल लिया है। तो और वहाँ पे मैंने सूखा मैदा लिया है। तो यहाँ पे मैं जैसे आप रोटी के लिए लोई लेते हैं आप उतनी ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इस तरीके से रोल कर लूँगी इसको और यहाँ पे प्लेन सरफेस पे अब इसको मैं रोल करना शुरू करूँगी। सूखा मैदा लगा लेंगे। इसको एकदम पतला बेलना है, एकदम पतला कि ट्रांसपेरेंट नज़र आए। इस तरीके से हमें इसको बेलना है एकदम पतला, तभी जो हमारे चीज़ वाले नमक पारे हैं, चीज़लिंग हैं, बहुत बढ़िया बनेंगे, फूले फूले बनेंगे। तो इसको एकदम पतला बेलना बहुत ज़रूरी है। अगर चिपक रहा है तो आप मैदा लगा सकते हैं, इससे मैदा थोड़ा थोड़ा लगा सकते हैं दोनों साइड से, ताकि बेलने में आपको दिक्कत ना आए।
देखिए आटा कितनी आसानी से यहाँ पे रोल हो जा रहा है। ऐसे ही हमें आटा गूंद के जो है तैयार करना है ताकि जब उसको बेले तो आसानी से बेल जाए। तो यहाँ देखिए एकदम मैंने पतला इसको बेल लिया है, बिल्कुल पतला बेलना है। तो अब इसमें मैं कट लगाऊंगी। का कट आप अपने हिसाब से लगा सकते हैं, जैसा भी आपको पसंद हो वैसा शेप आप काट सकते हैं। तो इस हिसाब से कट लगा लेंगे यहाँ पे। तो यहाँ मैंने कट लगा लिया है। मैं इसको डायमंड का शेप दे रही हूँ, डायमंड कट लगा रही हूँ यहाँ पे। आप चाहें तो स्क्वायर की शेप में भी काट सकते हैं इसको। बहुत ही जल्दी बन जाते हैं और खाने में बहुत ही बढ़िया लगते हैं। बाज़ार से लेके आते हैं लेकिन उससे पता नहीं रहता है कि उसमें चीज़ ही मिलाया है या उसका ऑयल मिला रखा है। लेकिन आप इसको घर पे बना सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से और एकदम शुद्ध बना सकते हैं। तो इसमें हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे, नाइफ़ से निकाल लेंगे। नाइफ़ से बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। और परेशान मत होइएगा कि अगर इसको ये जब हम इसको फ्राई करते वक्त तेल में डालेंगे तो आपस में चिपकेंगे, बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगे। आप इसको उठा के फटाफट से इस तरीके से डाल सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने थोड़े से कुछ काट के तैयार कर लिए हैं यहाँ पे। और यहाँ पे मैंने देखिए दो लोई का बना के तैयार कर लिया है। तो यहाँ मैंने ऑयल गरम कर लिया है। तो ऑयल को हमें बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, मीडियम हॉट करना है। और ये देखिए जैसे जैसे आप डालेंगे वैसे वैसे ये अलग होते जाएंगे, चिपकेंगे बिल्कुल भी नहीं आपस में, ये बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगे। जैसे ही आप इसको ऑयल में डालेंगे एकदम ही अलग अलग होते चले जाएंगे। इसका टेंशन मत लीजिएगा कि ऑयल में डालने से चिपक जाएंगे, बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगे, डालते ही तुरंत अलग अलग होते जाएंगे। तो low to medium flame flame पे इसको हम फ्राई कर लेंगे। और ये डालते देखिए कितने फूल गए हैं, कितने अच्छे तरीके से। ये देखिए, तो हमें इसको गोल्डन ब्राउन होने तक इसको फ्राई कर लेना है। लो टू मीडियम फ्लेम पे ही करेंगे फ्राई इसको, बीच बीच में चलाते हुए। ये देखिए एक एक जो हमारे जो चिजलिंग है वो बहुत बढ़िया से फूले हैं। तो यहाँ देखिए ये फ्राई हो चुके हैं, तो मैं इनको निकाल लूँगी। एक छन्नी में निकाल लेंगे ताकि जो उनका एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। इस तरीके से निकाल लेंगे। आप इसको बच्चों के लंच में भी लंच में भी बना के दे सकते हैं। बच्चों को बहुत ही पसंद आने वाली ये रेसिपी है। और होली भी पास में है, तो होली पे आप कुछ नया बना सकते हैं, चीज़ वाले नमक पारे बना सकते हैं। तो इस तरह से एक्स्ट्रा ऑयल निकाल लेंगे और इसको एक टिश्यू पेपर पे निकाल लेंगे हम।
तो यहाँ मैं इसको टिश्यू पेपर पे निकाल ले रही हूँ। आप देख सकते हैं एक एक हमारे चिजलिंग फूले हुए हैं। तो इसी तरीके से मैं और भी बना के फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ देखिए मैं इकट्ठे ऐसे डाल दे रही हूँ और ये देखिए अभी थोड़ी देर में ये अलग अलग हो जाएंगे सारे अपने आप ही। ये देखिए कैसे अलग होने शुरू हो रहे हैं। ये देखिए एकदम अलग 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 हो जाएंगे ये। तो ये देखिए एकदम अलग अलग सारे हो चुके हैं। तो उसी तरह से फ्राई कर लेंगे जैसे हमने फ्राई फ्राई किया है। लो टू मीडियम फ्लेम पे ही इसको हमें फ्राई कर लेना है। तो यहाँ देखिए मैंने सारे बना के तैयार कर लिए हैं और एक एक जो हमारे चिजलिंग हैं, चीज़ वाले नमक पारे हैं, वो एक, एकदम बढ़िया से फूले हैं। ये देखिए तो यहाँ मैंने इसको सर्व भी कर लिया है और आप देख सकते हैं दिखने में कितने सुंदर लग रहे हैं, खाने में आपको उतने ही टेस्टी लगेंगे। तो इस होली पे आप इसको बनाइए और अगर रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें और अपने दोस्तों को भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thank you.